Hello students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम class4 और 5 के लिए Green Olympiad के sample paper, mock question paper को देखेंगे। अगर आपने 2023 में Green Olympiad का रजिस्ट्रेशन किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है, क्योंकि हम इसमें Top 50 क्वेश्चंस को कराएंगे। इन्हीं क्वेश्चंस में से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। इस Green Olympiad के ऊपर मैं 3 वीडियो लेके आऊँगा जिसमें 50-50 क्वेश्चन होंगे और 3 वीडियो 150 क्वेश्चंस ही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। हाँ, अगर आप इन्हीं क्वेश्चंस के आंसर को अच्छे से लर्न कर लेंगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस इसी में से देखने को मिलेंगे और आप उनका जब, जब भी ये ओलंपियाड होगा तो अच्छे से आंसर दे पाएंगे। इन्हीं क्वेश्चन से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, इनसे बाहर कुछ नहीं आएगा। तो चलिए देखते हैं, मैं आपको एक एक क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन के साथ बताऊंगा कि किस में क्या दिया गया है। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है, tiger and are example of carnivore animal. We know carnivore mean a meat eater. ठीक है, कार्निवोर एनिमल कौन से होते हैं जो मांस खाते हैं। Which of the following is not a carnivore animal. तो हमें सीधा पता चल रहा है कि जो डियर है वो कार्निवोर्स एनिमल नहीं है, ये हर्बीवोर्स है। ओके, अब जैसे ज़रूरी नहीं ओलंपियाड में ये एज इट इज क्वेश्चन आए, ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि डियर की जगह इधर और कुछ एनिमल दे रखा हो, जैसे एलिफेंट हो सकता है, रैबिट हो सकता है। ठीक है, या फिर आपसे इसका थोड़ा चेंज कर देंगे, हर्बीवोर एनिमल का 3 एग्जाम्पल मिलेगा, एक मिलेगा कार्निवोर्स या ओमनिवोर्स। तो ऐसे भी क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। आपको तीनों पता होना चाहिए, कार्निवोर्स मतलब मीट खाने वाले, herbivores only grass, grass and food, और थर्ड हो गए ओमनिवोर्स जो दोनों खाते हैं, जैसे डॉग और कैट उस कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है, ये स्टडी होता है। Mariculture is a specialised branch of aquaculture involving cultivation of marine organism which agro based industry involve the rearing of silkworm production of raw silk. तो स्टडी ऑफ सिल्कवॉर्म क्या कहलाती है? सेरीकल्चर। आपने सुना भी होगा सेरीकल्चर मतलब क्या होता है, रेशम के कीड़े को पालना। ठीक है, rearing of silkworm is called sericulture. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है, dash is a mix of sand, silt and clay and ideal for growing crops such as wheat, sugar cane, cotton, pulses, oil seeds. ठीक है, तो ये लोम होता है, जो लोम है ये mix of sand, silt and clay होता है, जो ये क्रॉप्स को उगाने में बहुत ही आइडियल कंडीशन माना जाता है। इसका मतलब ये मिट्टी बहुत ही अच्छी रहती है। ठीक है, तो आपको देखना है इसमें वो क्या है, लोम। तो आपको पता होना चाहिए क्लेली मिट्टी में क्या-क्या उगाया जाता है, सैंडी में क्या-क्या उगाया जाता है और सिल्ट में क्या-क्या उगाया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 है, irrigation is a process of supplying water to crops and artificial micro irrigation system that has the potential to save water and nutrients by allowing water to
Drip slowly to the roots of plant either from the above soil surface or buried below the surface is called drip irrigation. इस इरिगेशन में क्या होता है, मतलब पानी कम लगता है। एक तो खेत में हम फील्ड में सीधा ट्यूबवेल चला के पानी देते हैं तो उसमें बहुत सारा पानी वेस्ट होता है। ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, सीधा पौधे की जड़ों में पानी जाता है और उससे पानी का बहुत सारा बचत होता है। ये टेक्नोलॉजी सबसे पहले इजराइल में डेवलप हुई थी, उसके बाद उसने दुनिया भर में इस, अ, मतलब सिस्टम को बताया और बहुत सारे देशों में कम पानी में भी आजकल अच्छी खेती हो रही है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 है, human activities contribute towards several types of pollution, these are categorise
as
anthropogenic pollution. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंथ्रोपोजेनिक पॉल्यूशन। ठीक है, जो contribute several types of pollution होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एंथ्रोपोजेनिक पॉल्यूशन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 है, India is the second largest producer of rice in the world. Okay, ये पहले बात तो एक क्वेश्चन यही बन गया, which is the second largest producer of rice in the world, तो ये इंडिया है। And is also its largest exporter being a tropical crop. Rice क्या है, ट्रॉपिकल क्रॉप है। It flourishes in wet, hot and humid climate, which is the main rice growing season in India. तो इंडिया में चावल कब उगाया जाता है, तो यहाँ इंडिया में चावल आपको हर मौसम में देखने को मिलेगा। All option listed there, kharif, rabi and zaid. No no no, kharif में उगाया जाता है चावल। खरीफ देखो इंडिया में दो तरह की फसलें होती हैं,
रबी और एक खरीफ।
रबी होती है जो नवंबर में उगा के अप्रैल में काटी जाती है, या मार्च अप्रैल में, जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर में उगाई जाती है और अप्रैल मार्च में काटी जाती है। और खरीफ होती है जो बारिश में उगाई जाती है, मतलब जून जुलाई में उगाई जाएगी, मई जून में, और अक्टूबर में काटी जाती है, वो होती है खरीफ फसलें। तो आप देखते होंगे कि चावल तभी उगाया जाता है जब बारिश आती है, मतलब मई जून में। तो खरीफ क्रॉप्स वही होती हैं जो मई जून में उगाई जाती हैं
बचाने में, और अक्टूबर में काटी जाती हैं।
रबी होती है, अब रबी मैं आपसे पूछूं रबी का कोई मुझे क्रॉप बताइए, तो वीट हो गया, वीट रबी का है, और ग्राम, चना, सरसों, मस्टर्ड, ये सब क्या है, रबी की है। खरीफ, खरीफ की क्या हो जाएगी, राइस और कॉटन, ओके, और बाजरा, बाजरा खरीफ का क्रॉप है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन में देखेंगे, soil pollution occur when its productivity is decrease. Soil pollution का मतलब क्या है? अगर आप किसी खेत में लगातार खेती कर रहे हैं और हर साल प्रोडक्शन कम हो रहा है, it means there is too much soil pollution in that soil. तो ये किसकी कमी से होता है? Which of below listed item does not contaminate soil, मतलब कौन सॉइल को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता। तो प्लास्टिक ज़मीन में होगा तो ये नुकसान पहुंचाएँगे, पेस्टिसाइड ज़्यादा डालेंगे हम तो नुकसान पहुंचाएँगे, फर्टिलाइजर डालेंगे ज़मीन में तो सॉइल पोल्यूशन होगा। इन तीनों से सॉइल पोल्यूशन होता है। ड्राइड लीव आप खेत में कितना भी डालो वो एज ए मैन्योर काम करेगा, खाद का काम करेगा, ठीक है। तो आपको क्या है कि इस जो जितने भी क्वेश्चन आए हैं अब तक ओलंपियाड में, Green Olympiad में, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएँगे। उनमें मेन लाइन एक ही होती है और ऊपर की लाइन ऐसी ही होती है। बस आपको क्वेश्चन को अच्छे से समझना है कि क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, adopting cleanliness routine can lead to good health, we should follow simple dash practice. तो हमें क्लीनलीनेस के लिए हाइजीन, हाइजीनिक प्रैक्टिस अपनानी चाहिए, ओके, जिसमें आ गई regular hand washing, face washing and bathing. Question number nine, often called hungry soil, which soil from the following option lacks nutrients and is easily wash away by rains. मतलब जिसमें बहुत ही न्यूट्रिएंट्स कम रहते हैं तो वो कौन सी सॉइल होती है? वो होती है सैंडी सॉइल। और जल्दी से wash away by rain, rain आती है तो वो मतलब गायब हो जाती है। हंगरी बोलते हैं इसको, कितना भी इसमें हम कुछ भी डालें, न्यूट्रिएंट्स डालें, पानी डालें, कुछ दिन बाद फिर से सूख जाती है, जैसे राजस्थान में पाई जाती है sandy soil. Question number ten, which factor contribute to air pollution. Air pollution किसकी वजह से मैन होता है? तो all option listed here, burning of fossil fuels, exhaust from factories and industries, motorise vehicle, तो तीनों से ही एयर पोल्यूशन होता है। तो आपको पता होना चाहिए एयर पोल्यूशन में क्या-क्या आता है। उसके बाद question number eleven, which of the following statement hold true for a natural resource. कौन कौन से होते हैं? तो नेचुरल रिसोर्स क्या होते हैं? Natural resource are available freely in nature, सही बात है। Sugar is an example of natural resource, ना, ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है। तो पहली वाली ठीक है, शुगर तो हमें शुगर कैन से बनाते हैं ना, फैक्ट्री में जाएगा तभी तो शुगर बनेगा, ठीक है। जो नेचुरल रिसोर्स क्या होते हैं, जो हमें अपने आसपास ऐसे ही मिलते हैं, जैसे पेड़ हो गए, पानी हो गया, एयर हो गया, सनलाइट हो गया, रिवर हो गया, ये सब क्या है? Natural resource. Question number 12, biomass
refers to any plant animal based organic matter
that is used as a surface of fuel. Pick the correct example of biomass from options provided below. तो बायोमास
इसमें कौन सा एग्जाम्पल है? मेनली ट्रीज। ठीक है, ट्रीज हमें नेचर में ऐसे मिलता है जो हमारे लिए बहुत काम आता है। ऑर्गेनिक मैटर है ये। और सोर्स ऑफ फ्यूल का यूज होता है लकड़ी, हम लकड़ी से हम इसको
एनर्जी लेते हैं। ठीक है। Question number 13, springs are an example of. Spring किसका एग्जाम्पल है? तो ये सरफेस वाटर का एग्जाम्पल है। स्प्रिंग्स, झरने, तो ये झरने कौन से होते हैं? जो सरफेस में पानी रहता है। स्प्रिंग्स का मतलब इधर क्या है? झरने। Question number 14, name the chemical present in leaves that gives their colour and helps their photosynthesis. तो वो कौन सा पिगमेंट होता है? वो होता है chlorophyll. Chlorophyll, due to presence of chlorophyll the plants make their foods. Question number 15, all mosquito species go through 4 distinct stages during their life. Tick the odd one out. तो बताना था इसमें मॉस्किटो का कैसे कैसे क्या क्या होता है। तो निम्फ होता है, फिर अडल्ट होता है। ओके, निम्फ और अडल्ट का इसमें अलग है, बाकी शायद ये सही है, ये इसमें शायद रॉन्ग था, इसलिए बोला गया है tick the odd one out, जो इसमें अलग है। ठीक है, एग होगा, फिर लार्वा, लार्वा से प्यूपा, प्यूपा से अडल्ट बनेगा। ठीक है, तो मॉस्किटो का ये साइकिल होता है, निम्फ से सीधा अडल्ट नहीं बनता। ये एरो का निशान है शायद ऐसे, तो आप थोड़ा सा सर्च कर लेना इसमें। Question number 16, name the category of female bees whose main job is to lay eggs. तो एक होता है इसमें क्वीन बी और बाकी होती है वर्ब, वर्कर बी, कोई होता है सोल्जर बी। तो जो इसका काम होता है main job is to lay eggs, तो उसको हम बोलते हैं क्वीन बी। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17, एंडेंजर्ड स्पीसीज। आपने class5 में ही पढ़ा होगा, 4 में ईवीएस में। एंडेंजर्ड कौन सी होती हैं? जो खतरे में हैं, जो हमारे आसपास देखने को भी नहीं मिलती। ठीक है, तो एक्सटिंक्शन स्पीसीज कौन सी होती हैं? Are at the risk of extinction, जो बिल्कुल गायब होने के कगार पर हैं, कहीं भी देखने को नहीं मिलती।
उसको बोलते हैं extinct, extinct species. Question number 18, an ecosystem consist of both living and non living component. Living segment of an ecosystem is referred to a. तो इकोसिस्टम में लिविंग और नॉन लिविंग दोनों चीज़ें रहती हैं। तो living segment of an ecosystem क्या है इसमें हम देखेंगे। इसमें है बायोटिक फैक्टर्स। जो बायोटिक फैक्टर्स होते हैं वो हमारे इकोसिस्टम के लिए, लिविंग सेगमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर 19 है, plant converts sun energy into food through a process. तो पौधे जो अपना खाना बनाते हैं उस प्रोसेस को बोलते हैं photosynthesis. In the presence of chlorophyll in their leaves they make food called photosynthesis. Question number 20, a coral reef is made of thin layers of calcium carbonate. There are about 600 species of coral reefs around the world. They provide food and habitat for about 25% of the fish. Coral, coral क्या है? ठीक है, तो ये एक एनिमल है जो इकट्ठा हो हो के हो हो के सी बहुत बड़े समुंदर में, सागर में क्या है, अपनी एक लेयर बना लेता है पानी के ऊपर, जो फिश को पा-, भोजन भी देता है और उनका हैबिटेट भी बनता है। तो कोरल क्या है, ये एक एनिमल है, ठीक है, भित्ति। उसके बाद question number eleven twenty one, which term is use to describe dryness of weather cause by absence of rainfall over the years. तो बहुत सारा साल हो जाता बिना बारिश आए तो उसको बोलते हैं ड्राउट, सूखा पड़ना। अब्सेंस ऑफ रेनफॉल, जब रेनफॉल नहीं होता तो सूखा हो जाता, पेड़ पौधे सूख जाते हैं, ठीक है। मानसून में बारिश होती है, फ्लड में बाढ़ आती है, ओके। फेमाइन में क्या है, अकाल पड़ता है। अकाल is directly related to drought. जब बा-, जब सूखा रहेगा तो उसमें अकाल पड़ेगा, मतलब फसल नहीं होगी, कोई भी क्रॉप नहीं होगी। Question number 22, of all the water on the earth salt water makes up 97% of it. जैसा कि हमें पता है ओनली 3% जो वाटर है अर्थ में वो पीने लायक है, which means only 3% is fresh and which of the only around 1% is readily available for our use. This is because most of the fresh water is frozen. जो भी हमें पानी मिलता है फ्रेश वाटर वो सब फ्रोजन में है, माउंट ग्लेशियर में सब जमा हुआ है, जो धीरे-धीरे पिघल के नदी के रूप में हमें मिलता है। Glacier, snow, ice caps and ice sheets. तो इसका देखते हैं हम आगे क्या है। क्वेश्चन नंबर 22, हाँ, तो बोला गया है ये ट्रू है कि फॉल्स है, तो ये बिल्कुल ट्रू है कि 97% वाटर सॉल्टी है और 3% वाटर फ्रेश है जो हम पी सकते हैं। उस 3% में से 1% फ्रोजन में है और 2% और कहीं हमें मिलता है ज़मीन के नीचे। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 23, which of the following is not a green house gas. तो ग्रीन हाउस गैस होती हैं बहुत सारी जो हमारे ओजोन लेयर को बनाए रखती हैं। तो ग्रीन हाउस गैस में ऑक्सीजन नहीं है। और कौन कौन सी है क्वेश्चन देखो, जो ओलंपियाड होगा उसमें क्वेश्चन आ सकता है कि which are green house gases. तो तीनों ऑप्शन मिलेंगे, carbon dioxide, methane and water vapour, और फोर्थ ऑप्शन में मिलेगा ऑल ऑफ द अबोव। ठीक है, तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। आपको ज़रूरी नहीं कि इन्हीं क्वेश्चंस के बेस पे आप प्रैक्टिस करें। Question number 25, a carbon sink absorb more carbon from the atmosphere than it release, which of following is a carbon sink. तो इसमें से कार्बन सिंक कौन सा है? मॉल, फैक्ट्री है, ट्रेन है, फॉरेस्ट है। ठीक है, ये सब क्या है? कार्बन सिंक नहीं है, बट मॉल क्या है इसमें ना, थोड़ा सा इसमें चेंज है क्योंकि ये सभी कार्बन रिलीज करते हैं। फैक्ट्री जैसे पॉल्यूशन करेगी, ट्रेन जैसे वो भी कार्बन देगा, मॉल है, मॉल में भी कैसे ना कैसे कार्बन रिलीज होता है। ठीक है, मगर जो कार्बन नहीं देता, जो कार्बन को ऑब्जर्व करता है, क्योंकि कार्बन डेंजरस होता है हमारे लिए, तो वो क्या है? फॉरेस्ट है। ज़्यादा जंगल लगाएँगे तो हमारा जो एनवायरनमेंट है वो सही रहेगा। तो कार्बन सिंक क्या होता है? फॉरेस्ट होता है, या ट्रीज होता तो इधर ऑप्शन में ट्री, ट्रीज भी हो जाता। ओके, एटमॉस्फेयर में क्या है, बहुत सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कार्बन रिलीज करते हैं। तो कार्बन रिली-, रिलीज तो ज़्यादा करते हैं, मगर कार्बन को ऑब्जर्व कौन करेगा? जैसे कि हम कार्बन डाइऑक्साइड रि-, रिलीज करते हैं ह्यूमन, और ऑब्जर्व कौन करता है? ट्रीज। ऐसे ही कार्बन को भी ये ऑब्जर्व करते हैं फॉरेस्ट एंड ट्रीज। ओके, तो ये कार्बन सिंक है forest. Question number 25, warmer temperatures result into which of the following. मतलब ज़्यादा गर्मी किसकी वजह से हो रही है? तो rise in sea level, extreme weather events और साइक्लोन, इन तीनों की वजह से वार्मर टेम्परेचर रिजल्ट हमारे सामने आ रहे हैं। हर साल गर्मी, ज़्यादा गर्मी हो रही है और सर्दी में ज़्यादा सर्दी हो रही है। ठीक है, उसके बाद है question number 26, have you noticed puddles around your home और school, how do puddles dry naturally. तो जो पडल्स होते हैं आपके आसपास वो सब इवेपोरेशन, इवेपोरेशन के कारण वो सब ड्राई हो जाते हैं, सूख जाते हैं। इवेपोरेशन क्या होता है? हम पानी को अगर एक बाउल में रख देंगे बाहर तो इवेपोरेशन मतलब गर्मी की वजह से ये सब उड़ जाएगा कुछ दिन बाद, तो पानी ऐसे ऊपर जाना वो क्या कहलाता है? इवेपोरेशन। Question number 27, क्या पानी में अच्छे से मिक्स नहीं होता? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑयल। ये पानी में कभी भी मिक्स नहीं होगा, पानी के ऊपर आ जाएगा due to its density. Question number 28, arrange the following which is a renewable source of energy. तो ये सभी रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी हैं, ये नेचर में हमें फुल मिलते हैं। सन है, वाटर है, एयर है। ये क्या बोले जाते हैं? Renewable source of energy, sun, water, air, मतलब जो हमें अर्थ में आराम से मिल जाते हैं। उसके बाद 29, where should waste water generated from a community can be treated. तो कम्युनिटी से जो वेस्ट वाटर होता है वो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के द्वारा हम उसको बाहर कर सकते हैं, जिसमें हमें ज़्यादा पोल्यूशन भी नहीं देखने को मिलता है। Question number 30, what can you do to reduce air pollution. Air pollution को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो ये सब कर सकते हैं। मोर पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करेंगे, ज़्यादा व्हीकल हम यूज नहीं करेंगे। Plant more trees and carpool, ये तीनों क्या हैं? एयर पोल्यूशन को कम करने के लिए ट्रीटमेंट है। Question number 31, air pollution is caused by solid and liquid particles and some gases that are released in the air. What are these particles known as? तो ये सब क्या कहलाते हैं जो एयर पोल्यूटेंट होते हैं? एरोसोल्स। एरोसोल्स मतलब हवा में जितना भी पार्टिकल उड़ता है वो सब एरोसोल्स होता है जो एयर पोल्यूट, एयर को पोल्यूट करते हैं। Question number 32, pick an example of natural contributor to air pollution from the below mentioned options. तो इसमें क्या जाएगा? वोल्केनिक इरप्शन। ये क्या है? नेचुरल, ये नेचर करता है एयर पोल्यूटेंट, बाकी सब आदमी के द्वारा किए जाते हैं ये तीनों। ये तो आदमी करेगा। जब कहीं वोल्केनो फटता है तो बहुत सारा धूल फैल जाता है, एस फैल जाता है, फ्लाई एस, तो उसकी वजह से भी एयर पोल्यूशन होता है। तो ये नेचर करती है, इसको रोकना या करना, वोल्केनो को का फटना हमारे बस का नहीं है, ये नेचर करती है, ठीक है, नेचुरल है ये। Question number 33, the ozone layer has high concentration of ozone and is found in the atmosphere around 15 to 30 kilometer above the surface of earth. It protects all life on earth by absorbing harmful which causes sunburn. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, ठीक है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हो जाएगा और फिर उसकी वजह से ये हमारे लिए बहुत ही नुकसानदायक रहेगा अगर कल कुछ भी ओजोन लेयर को होता है। Question number 34, which of the following statement is not true regarding air pollution. Air pollution को लेके कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है?
तो आप ये पढ़ लीजिए, मुझे तो पहले भी सही नहीं लगी, सेकंड भी सही नहीं लगी, हाँ थर्ड इसमें सही है, बाकी सब एयर पोल्यूशन के कॉजेज नहीं हैं, थ्री है। Question number 35, shipping is one of the most dominant modes of transport to supply goods and commodities across the globe. Shipping मतलब जहाज़ों के द्वारा सामान को ट्रांसपोर्ट किया जाता है। Which of the below listed option is not an environmental issue caused by the shipping industry? तो इसमें से कौन सा जो है एनवायरनमेंट इशू शिपिंग इंडस्ट्री के द्वारा नहीं किया जाता? तो देखो जहाज़ पानी में चलेगा तो पोल्यूशन होगा पानी में, सही है पहला। Noxious oxide of nitrogen and sulphur release करेंगे क्योंकि पानी का जहाज़ चलेगा तो वो, क्योंकि डीजल से चलता है, हैवी इंजन होता है तो वो भी पोल्यूशन करता है। Collision with marine mammals such as whales, dolphins, ये भी होगा, इनसे टकराव होगा जो बड़े-बड़े पानी के जानवर हैं। Movement of people from one place to another, तो ये इसमें ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा। बाकी तीनों क्या हैं, जब भी पानी में इंडस्ट्रियल मतलब वाटर ट्रांसपोर्ट में ये तीनों कॉजेज होंगे, फोर्थ वाला इतना नहीं होगा ज़्यादा, क्योंकि कोई लोग एक कंट्री से दूसरी कंट्री नहीं जाता, क्योंकि पानी में क्या होता है, एक देश से दूसरे देश में ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, लोग वहाँ से इतना जाते नहीं हैं। 36 करेक्ट आंसर हो जाएगा rivers. Rivers are fresh water, okay, तो फ्रेश वाटर, वाटर का हमारे लिए सबसे अच्छा रिसोर्स है rivers. 37, what are the benefits of using renewable source of energy? तो बेनिफिट्स तो इसके सारे ही हैं। It is an infinite source, बहुत कितना भी हम सनलाइट ले लें तो हमें कोई नुकसान नहीं है, कितना भी हम उससे सोलर लाइट से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। It is a non polluting, sunlight से हमें कोई पोल्यूशन नहीं होता। It reduces electric bill, electricity का बिल भी कम आता है। सोलर लाइट आजकल बहुत सारी सोलर प्लेट लगवा रहे हैं लोग गांव में भी शहरों में भी, जिसकी वजह से हमें ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं आता। तो जितना भी रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। बस यही है कि हमें उनका जो उपयोग है वो अच्छे से करना चाहिए, सही जगह ही करना चाहिए। Question number 38, an important energy efficiency measure is replacing all the incandescent light bulb in your home with compact fluorescent lamps, CFL। तो CFL का इसमें पूछा गया है, तो इसका करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा LED लाइट बल्ब्स। ठीक है, ये थोड़ा सा होता है कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैम्प्स होता है।
39, what is the full form of LED? LED का फुल फॉर्म पूछ लिया, जिस जो हमारे इलेक्ट्रिसिटी बिल को बहुत कम किया है जिसने, तो इसका करेक्ट हो जाएगा light emitting diode. Option C LED का फुल फॉर्म हो जाएगा। तो ये Green Olympiad में ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया है? क्योंकि इसके आने से पहले 100 वाट का बल्ब होता है, अभी ये 5 से 10 वाट का होता है, उससे इलेक्ट्रिसिटी बहुत सारी बच जाती है, गवर्नमेंट की बोले हम या हमारी, ठीक है, उससे बहुत ही फ़ायदा हुआ है, तो इसलिए इसका क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है light emitting diode. Question number 40, what do you call processing of waste product into something useful? उसको हम क्या बोलेंगे? वेस्ट प्रोडक्ट को दोबारा यूज में लेंगे तो रिसाइकलिंग। ओके, रिसाइकलिंग मतलब वेस्ट प्रोडक्ट को हम बार-बार यूज करेंगे तो। Question number 41, name an alternate fuel that is obtained by fermenting and distilling, distil, distilling crops such as corn, barley और व्हीट। कॉर्न, बार्ले, व्हीट से हम क्या बनाते हैं? तो हम एथेनॉल इससे बनाया जाता है। एथेनॉल से आजकल गवर्नमेंट व्हीकल भी बना, व्हीकल इंजन भी, व्हीकल फ्यूल भी बना रही है। अब एथेनॉल से चलने वाले व्हीकल्स आएंगे। अभी 4-5 दिन पहले जो हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं उन्होंने लॉन्च की थी एक गाड़ी जो एथेनॉल से चलेगी। तो एथेनॉल इनको फर्मेंट करके बनाई जाती है, कॉर्न, बार्ले और wheat. Question number 42, from the following option which item will not get converted into compost? Compost में क्या कन्वर्ट नहीं होगा? प्लास्टिक नहीं होता, बाकी सब का खाद बन जाता है जो हमारी मिट्टी के लिए भी सही रहता है। बनाना पील हो गया, वेजिटेबल वेस्ट हो गया या एग सेल्स हो गया। जो प्लास्टिक है इसको हमें जला ही देना चाहिए मेरे ख्याल से, वही इसका, या फिर उसको रिसाइकल करेंगे तभी हम एनवायरनमेंट को अच्छा रख सकते हैं, ठीक है। Question number 43, dash is also known as hazardous waste as it may contain toxic substances that are corrosive, highly inflammable or reacts when exposed to certain things, that is gases. तो 43 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इंडस्ट्रियल सॉलिड वेस्ट है जो, जो इंडस्ट्री फैक्ट्री, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों से निकलता है, केमिकल फैक्ट्री हो गई, तो वो क्या है, वो बहुत ही हजरडस, बहुत ही टॉक्सिक, जहरीला आइटम होता है और, और ये हाईली फ्लेम-, इनफ्लेमेबल होता है, ठीक है। तो ये सब क्या होता है? इंडस्ट्रियल सॉलिड वेस्ट। और गवर्नमेंट जो भी फैक्ट्री होती है क्या करती है, इसको रिवर में डाल देती है, जिसकी वजह से हमारे देश की नदियाँ बहुत ही पोल्यूटेड हो रखी हैं।
Question number 44, there are three component in hierarchy of waste management, these are correctly redepicted as. तो सही हम कैसे कैसे किन किन को हम क्या क्या यूज कर सकते हैं। हमारा एक बार पहला काम हो गया, हमने कोई सामान खरीदा, अगर उसका काम पूरा हो गया अब उस, उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, ठीक है। तो रिड्यूस, पहले तो प्लास्टिक को रिड्यूस करना चाहिए, अगर हम ले आए हैं तो उसको रीयूज करना चाहिए, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रिसाइकल। तो ये थ्री आर प्रोसेस है एक, थ्री आर में आपसे पूछेंगे, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, थ्री आर में क्या क्या होता है। तो रिड्यूस मतलब पोल्यूटेंट जो प्लास्टिक है उसको हमें रिड्यूस करना चाहिए, उसके यूज, उसके यूज को जितना कम यूज में ला सके हमें उतना कम लेना चाहिए, ठीक है। रीयूज कर लेना चाहिए, अगर आप उसको ले आए हैं मार्केट से उसको रीयूज कीजिए, और या फिर उसके बाद बहुत सारे आइटम होते हैं जिन्हें हमें रिसाइकल करने की ज़रूरत होती है। तो थ्री आर का मतलब क्या होता है आपको ये याद करने की ज़रूरत है, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल, ओके। और ये इसका सही सीरियल है, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल। उसके बाद question number 45, which of the following form of precipitation contain chemical waste and causes damage to plants and vegetables. तो प्लांट्स और वेजिटेबल को जो बहुत सारा नुकसान पहुंचाता है वो होता है एसिड रेन। पहली पहली बार जब बारिश आती है बहुत दिनों बाद, 4-5 महीने बाद या 3-4 महीने बाद, तो उसमें हमें बचना चाहिए उससे हमें, क्योंकि वो एसिड रेन होती है, जो भी फैक्ट्रियों से धुआँ निकलता है, बहुत सारा एयर पोल्यूटेंट ऊपर जाता है, वो सब जमा हो जाता है बादलों में, और जो पहली बारिश आती है वो उसके साथ सारा नीचे गिर जाता है। इसलिए बोला जाता है कि पहली बारिश से थोड़ा बचना चाहिए, that is called acid rain and its causes damage to plants and animals. मतलब हम भी अगर पहली पहली बारिश में नहाएंगे जो 3-4 महीने बाद होती है तो स्किन में एलर्जी हो जाएगी और बहुत सारे अदर डिजीज भी हो सकता है। एक बार आ गई उसके बाद डेली बारिश आती है तो फिर हार्मफुल नहीं रहती। Question number 46, dash means a gas produced by the anaerobic digestion और फर्मेंटेशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बायोगैस। बायोगैस क्या है, ये एनारोबिक डाइजेशन और फर्मेंटेशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर है। Question number 47, what is the term used to describe a substance that can be decomposed और consumed by micro organism. Micro organism क्या होते हैं, ये हमारे लिए बहुत ही यूजफुल होते हैं क्योंकि ये डिकम्पोज कर देते हैं बहुत सारी चीज़ों को। तो इनको क्या बोला जाता है मेनली, बायोडिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल, ठीक है।
जो वेजिटेबल वेस्ट होता है, जो पीछे बोला था फ्रूट्स पील्स होते हैं, ठीक है, तो उनके डिकम्पोजिशन में माइक्रो ऑर्गेनिज्म बहुत ही यूजफुल होते हैं। तो उसे हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे? As a these are biodegradable. Question number 48, which of the following statement hold true for plastic? Plastic के लिए कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? तीन तो इधर रॉन्ग है और एक ट्रू है, तो वो कौन सा है ट्रू? यहाँ मुझे सारे ही ट्रू लग रहे हैं क्योंकि marine litter comprise majority of plastic, plastic bag thrown carelessly choke the drains, drain को हमारे रोक देते हैं और बहुत सारे मैरीन में भी होता है इसका यूज़, और हार्मफुल गैस गैसेज रिलीज होती है जब इनको जलाया जाता है। तो जलाना भी, पॉलीथीन को जलाना भी बहुत ही डेंजरस है, मैं पहले बोल दिया था, उसके लिए सॉरी, हमें पॉलीथीन को जलाना भी नहीं चाहिए। इसको बस डिकम्पोज करने का हमें देखना चाहिए क्या सबसे ईजिली तरीका है। Question number 49, which of the following waste is produced more than usual in response to COVID-19 by hospital, healthcare facilities and individual? तो क्वेश्चन नंबर 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द डिस। ठीक है, हेल्थ केयर फैसिलिटी के लिए हॉस्पिटल जाने के लिए हमें कोविड नाइन्टीन में क्या क्या यूज किया था? मास्क, ग्लव्स, पीपीई किट। हम डेली यूज में भी इनको यूज कर सकते हैं क्योंकि आजकल बहुत एयर पोल्यूशन रहता है, तो मास्क पहनना कोई गलत चीज़ नहीं है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 50, आज का लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि मैंने बत-, बोला था पहले कि मैं 50 क्वेश्चन का 3 वीडियो बनाऊंगा Green Olympiad से रिलेटेड। इन्हीं 3 वीडियोज़ में आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और जो जो बातें मैं बता रहा हूँ वो बातें भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन का मतलब एक क्वेश्चन नहीं होता, उसको आपको बाकी ऑप्शन को भी देखना होता है कि उनका क्वेश्चन क्या होगा और ये किसका आंसर है। सभी ऑप्शन को आप ध्यान से देखिए, उसके बाद ही आंसर कीजिए। तो question number 50, traditional methods to preserve food involving which of the following. तो पहले आज के ज़माने में तो रेफ्रिजरेटर है, पहले ये नहीं होता, आज से 15-20 साल पहले नहीं होता था, अ, मतलब 30 से 40 साल पहले। तो पहले लो-, भी लोग खाना रखते थे, रात का खाना सुबह खाते थे। तो क्या-क्या प्रोसेस होता था? ड्राइंग होता था, पिकलिंग होता था और सॉल्टिंग होता था। ड्राइंग, पिकलिंग एंड सॉल्टिंग, ये प्रोसेस थे टू प्रिजर्व फूड। ओके, तो स्टूडेंट्स ये था 50 क्वेश्चंस Green Olympiad के लिए, अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो आई होप आपको इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपके Green Olympiad में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.